Hello everyone, I hope you all are doing well. Today I am going to tell you about human digestive system. Human digestive system में कौन-कौन से पार्ट्स होते हैं, उनके बारे में हम डिस्कस करेंगे. कैसे digestion की process होती है, उन सब चीज़ों के बारे में डिटेल में आज हम पढ़ने वाले हैं. तो human digestive system के बात करते हैं, तो कहां से starting होती है? माउच से, जो फूड को ब्रेक करने में मदद करता है, यहां से हम फूड का intake करते हैं. यहां से फूड होता हुआ, कहां चला जाएगा? फैरिंक्स में, देन ओसो फैगस, जिसे फूड पाइप भी बोलते हैं. फूड पाइप से होता हुआ, वो कहां चला जाएगा? स्टमक के अंदर. स्टमक के अंदर उसका जो digestion है, वो बिल्कुल पूरी तरीके से start हो जाता है. और यहां से होता हुआ, वो duodenum, जो कि small intestine का part है. और यहां से होता हुआ, कहां चला जाएगा? पूरी तरीके से होता हुआ, लार्ज इंटरस्टाइन में आना शुरू हो जाएगा. और लार्ज इंटरस्टाइन में आने के बाद वो कहां चला जाता है? रेक्टम और आनस के थूँ वेस्ट प्रोडक्ट को बाहर निकाल दिया जाता है. मैं यह क्यों बोल रही हूं कि वेस्ट प्रोडक्ट को? क्योंकि यहां से तो हमने फूड का इंटरस्टाइन किया था, क्योंकि बीच में यहां जो स्टमक है और स्मॉल इंटरस्टाइन है, इनके अलग-अलग पार्ट्स में उसका डाइजेशन किया जाता है, मतलब उसका जाता है, जो यूस्फुल न्यूट्रियंट्स है, जिनका बोड़ी को यूस करना है, उनको अब्सॉर्ब कर लिया जाता है, यह अलग-अलग स्टेप्स होते हैं, डाइजेशन के, जहां पर यूस्फुल न्यूट्रियंट्स को ले लिया जाता है, अप्टेक कर लिया जात है यहां से जो ट्रेवल करते हुए इस तरीके से हमने इस पात को देखा था यह क्या है एक elementary कनाल है और विकेंड से गट गट भी बोल सकते हैं और elementary कनाल भी बोल सकते हैं basic organ of human digestive system are mouth buccal cavity oisophagus also known as food pipe stomach जो की J-shape का होता है small intestine large intestine rectum and anus elementary कनाल और gut is the entire path of food from mouth to anus humans क्या होते हैं omnivores होते हैं omnivores का मतलब क्या होता है they can eat plant product as well as animal and their products जो दोनों ही चीज़ों को खा सकते हैं उन्हें omnivores बोला जाता है there are five stages in human nutrition past stages में जो digestion है digestion की process है पूरी वो complete होती है ingestion, digestion, absorption, assimilation and digestion the human digestive system comprises of elementary कनाल and digestive glands इन दोनों से मिलकर क्या बना है human digestive system बना है इनके साथ साथ दो important चीज़े होती है peristaltic moment और spinches जो की important role play करती है सबसे पहले हम बात करते हैं elementary canals की parts की जिसमें सबसे पहले आता है mouth it helps in ingestion food को intake कने में मदद करता है mastication food को चबाया जाता है and deglutation मतलब swallowing में help करता है in men there are 32 teeth of four different kind 32 दात मिलते हैं चार अलग अलग तरह के जो की पहले तरह की है incisor then canine premolar and molars incisor कैसे होते हैं sharp होते हैं यह जो चारो दात है वो अलग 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 functions के लिए बने होते हैं जैकि incisor कैसे हैं biting के लिए canines होते हैं piercing of food tearing के लिए चीरने फाडने के लिए premolar और molars grinding में help करते हैं crush करने में food को then आता है pharynx it is short funnel shape reason that lights after the mouth it is common passage for food and air pharynx क्या होता है गले में present होता है जो की food के लिए और air के लिए एक common passage बनाता है एक common pathway बनाता है जहां से food pipe अलग हो जाती है और सास लेने के लिए जो pipe होती है वो अलग हो जाती है then आता है oisophagus food travel करते हुए यहां से कहां जला जाता है it is a muscular tube about 25 cm long 25 cm की होती है लगबग इसका function क्या होता है transport करना food का कहां से कहां तक mouth से लेकर stomach तक लेके जाएंगे जैसे ही हमने food को निगला mouth में वो कहां तक लेके जाएंगे उसे stomach तक कौन लेके जा रही है oisophagus जिसे हम food pipe भी बोलते है इसके बाद यह कहां जुड़ा होता है small intestine के साथ it is a longest part of elementary canal and is about six meter long six meter long है यह इसी लिए इसे बोड़ी के अंदर इसे लिए से बहुत जादा cold foam में मतलब घुमा फिरा के इस तरीके से क्या कर दिया जाता है फिट कर दिया जाता और यह नैरो ट्यूब होती है बहुत ही पतली ट्यूब होती है चोड़ी नहीं होती पतली ट्यूब होने की बज़े से ही से small intestine बोला जा रहा है अदरवाइज इसके लेंद तो बहुत जादा है six meter लोंग है बटि बहुत ही ज़्यादा पतली होती है घुमावदार होती है इसे लिए से small intestine बोला जाता है जबकि large intestine क्यों बोला जा रहा है इसे यह चोड़ी है wider है small intestine के comparison में और यह लग बग 1.5 मीटर फिल्या जोटी है लेकिन चोरी है इसलिए तो लार्ज एंटस्टाइन बोला जाता है गहाँक स्मॉल एंटस्टाइन में कुछ फिंगर आख mm होते फिंगर लाइक मतलब इस तरिके की बोला जाता है जो कि शी में मदद करेंगी small intestine में जैसे ही food आता है उस food को absorb करने में उससे nutrients को absorb करने में मदद करती है उसके बाद large intestine जुड़ी होती है rectum के साथ जो कि slightly dilated part होता है इस तरीके से घुमावदार part होता है जो कि temporary temporary storage करता है food की जो यहाँ पर आ जाता है यहाँ पर कौन सा आएगा food का part जो waste होगा और anus क्या होता है rectum के साथ जुड़ा होता है और help करता है fecal metal को body से बाहर निकालने में उसके बाद हम most important part की बात करते हैं जो कि यह process of digestion process of conversion of large complex substance into simpler smaller soluble molecules में convert करना ही digestion कालाता है यह कहां से start होता है mouth से start हो जाता है mouth में क्या होता है tongue होती है taste करने के लिए food को data होते है food को crush करने के लिए then salivory amylase या tylene enzyme यह दोनों enzyme क्या है एक ही है के यह इंजाइम कहा से होता है saliva से saliva रेलीज होता है salivary gland से यह हमारे digestive शिस्टम के सबसे पहली gland है जो माउथ पे प्रिजान होती है buccal cavity वाले एरिया में प्रिजान होती है इससे saliva लीज और उस सलाइवा में लाइवरी अमाइलेज नाम एक अजाइम पाया जाता है जो कन्वर्ड करता है स्टार्ज को शुगर के अंदर बॉर पर कन्वर्जन होना स्टार्ट हो गया हैं उसके बाद फूट कहा जाता है ऑस फूट चौह पासेज। प्रॉपॉर्ट तरफ कैसे जाएगा आप सिंपल तो वह एक नेरोट्योब होती है नेरोट्योब होने की वज़े से उसके अंदर एजली फूड सीधे यहां से आते ही नीचे नहीं जा सकता उसे घीचना पड़ता है उसके अंदर से लगातर कॉंट्रेक्शन होना पड़ता है तो यहां पर आत हो जाएगा तो यह होती है परिस्टेल्टिक मूमेंट देन फूड कहां आ जाता है स्टमाक के अंदर स्टमक में गेस्ट्रिक जूसेज प्रेजेंट होते हैं पैपसीन एचल म्यूकस यह तीन अलग-अलग गेस्ट्रिक जूसेज है पैपसीन मतद करता है इंदा प्रेजेंट होता है अब वहां पर ऐसेडिक मेडियम हो रहा है तो उससे बचाने के लिए इनर मेंब्रेन को स्टमक की उसको बचाने के लिए मुकस भी प्रेजेंट होता है जितना होना था वह आगे की तरफ किसक जाता है पैरिस्टेल्टिक मूमेंट से ही स्मॉल इंटस् इसमें तीन ग्लेंड की थी इसमें सिस्टम में अघकरियाज इसके बाद यौ फैर तरह दोनों यह दिन कशया है इमपोर्टेटेश्ट ग्लेंड से लीव तेतों, यह पांड टेंट श्टोर करता है अग्षी हूद इसलेट ने दोन गष्यानरृत रहता है देन वो बाइल ड़क्ट के थू कहा आ जाता है श्मोल इंटेस्टाइन के डियोड़नम पार्ट में आ जाता है ऐसे ही पैंक्रियास से पैंक्रियाटिक जूस रिलीज होता है जिसके अंदर दो एंजाइम पाए जाते हैं लाइपेज और ट्रिपसिन लाइपेज और ट्रिपसिन क्या करता है परोटीन को पेप्टाउंस में चोटे चोटे पाइपस में तोड़ दिता है 5 Ps को यहां से जो बैल सिक्रीट हुआ से उसका क्या आप इमल्सिफिकेशन में लाईपेट ग्लोबिल ज को स्मॉल फैट ग्लो जूबिल में कम allies यहांसे गियातें अ तोड़ देते हैं कार्बोहड़ेट को ग्लुकोज में फैट को फैटी एसिट और ग्लीस्रोल्स में प्रोटीन को अमाइनो एसिट के अंदर एंटस्टाइंE, उस्टे कि टोटे हैं उनका फिर मगश्यण हो जाती है। इसन प्रोसेस प्रोसेस कॉम्पलीट हो जाते है उसे वेस्ट प्रोडक्ट को बाहर निकाल दिया जाता है। स्टमक में पाद फूड वापिस क्यों नहीं जाता नॉर्मली यहीं पर डजिशन होता रहता है पेरस्टर्टिक मॉमेंट हमेशा नीचे की तरफ ही क्यों होती है क्योंकि यहाँ पर स्पिंटर्स प्रेजेंट होते हैं स्पिंटर्स एक बार फूड को नीचे आने के बाद वापिस नहीं जाने देते ऐसे ही स्टमक से जब आगे की तरफ डियोडेनम वाले पार्ट में यहाँ पर बाइल के एक्शन के लिए पैंक्रेटिक जूस के एक्शन के लिए यहाँ पर भेज दिया जाता है जब फूड को तो यहाँ पर भी चेटर्स होते हैं जो फूड को बैक्श फ्लोग होने से रोख देते हैं। ऐसे ही ऐनस और रच्टम के पास स्प्या होते हैं जो फूड के बैक्श फ्लोग होने से रोखते हैं। तो यह था human digestive system के बारे में I hope आप लोगों को समझ में आया हो Thank you so much अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आती है then please इस वीडियो को लाइक करना ना भूले Thank you